सो हेलो एवरीवन, तो आज हम लोग का GK booster dose 2.0 series का ये पार्ट नंबर थ्री रहने वाला है, जिसमें कि हम नए इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चंस देखेंगे अपने जीके के सभी सेक्शन से, history, geography, polity, economics, current affairs सभी सेक्शन से। और जितने भी लोग इस सेशन को फॉलो करते हैं डेली बेसिस पे, ये ज़रूर मेक श्योर आप करें कि जितने भी क्वेश्चंस आप अटैम्प्ट करते हैं पहले खुद से अटैम्प्ट करने की कोशिश करें, खुद से बनाने की कोशिश करें और उसके बाद आंसर देखें कि आपका सही है नहीं है। एक्सप्लेनेशन में अगर आपको कोई एक्स्ट्रा फैक्ट लगता है नहीं आता तो वो आपको नोट करते चलना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, आज हम लोग का सेशन स्टैटिक जीके से स्टार्ट हो रहा है। सुप्रसिद्ध चित्र बनी ठनी किस शैली पर आधारित है? The famous painting Bani Thani is based on which style? Jaipur style, Kangra style, Bundi style या फिर किशनगढ़ स्टाइल? सही आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा, किशनगढ़ स्टाइल से आपका ये बेस्ड है बनी ठनी पेंटिंग। और बनी ठनी पेंटिंग को मोनालिसा ऑफ इंडिया भी बोलते हैं and it belongs to Marwar school. ध्यान रखिएगा, जो राजस्थान का मारवाड़ स्कूल है उससे बिलोंग करता है और इसको मोनालिसा ऑफ इंडिया भी बोलते हैं एंड किशनगढ़ स्टाइल पे ये बेस्ड है। तीन फैक्ट आपने यहाँ से देखे। अगला क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में राजकीय धर्म इस्लाम समाप्त किया गया था? During whose reign the state religion was abolished? State religion Islam was abolished. Akbar, Sher Shah, Babur या फिर शाहजहाँ? तो ये अकबर के टाइम पे अबॉलिश कर दिया गया था स्टेट रिलीजन इस्लाम को, और स्टेट का रिलीजन इस्लाम ना होके अब हो गया था दीन इलाही। दीन इलाही की शुरुआत की थी किसने? अकबर ने। ये एक नया धर्म इंट्रोड्यूस किया था, नया कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया था अकबर ने, जिस धर्म में जिसमें सभी धर्मों के, हिंदुइज्म, इस्लाम, क्रिश्चियनिटी, सभी का एक तरह से मिक्सचर था। और इस कब इंट्रोड्यूस किया था ये अगर आपसे पूछ लेता तो 1582 में इसको इंट्रोड्यूस किया था। और सबसे पहले इस धर्म को अपनाने वाला था कौन? तो बीरबल था, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, ए, ठीक है। अगला है, गौतम बुद्ध की माँ किस वंश से संबंधित थी? To which dynasty did Gautam Buddha's mother belong? Koliya, Shakya, Maya या फिर लिच्छवी? तो गौतम बुद्धा की जो मदर थी उनका पहले तो नाम क्या था? उनका नाम था महामाया, ठीक है, महामाया। लेकिन वो जिस डायनेस्टी से बिलोंग करती थी उसका नाम था कोलिया। तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। बात करें उनके फादर की, तो फादर का उनका नाम था शुद्धोधना, ठीक है, शुद्धोधना। और ये किस क्लैन से आते थे शुद्धोधना? ये शाक्य क्लैन से आते थे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इनकी वाइफ का नाम आपको पता होना चाहिए, तो यशोधरा था, ठीक है, यशोधरा। और इनके सन का नाम था राहुल, ठीक है। और बाकी आ, किसी और क्वेश्चन में इनके रिगार्डिंग जितने भी फैक्ट आते हैं, जैसे इनके यहाँ पे मदर से रिलेटेड फैक्ट था तो हमने सारे मदर, फादर और वाइफ और सन ये सब देख लिया। अब जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई आ, आता है कि आ, इनके एनलाइटनमेंट से कोई क्वेश्चन आ जाता है, फिर इनके गृह त्याग से कोई क्वेश्चन आ जाता है, तो फिर वहाँ पे हम लोग सारी चीज़ें देख लेंगे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। और एक चीज़ आपको याद रखनी है कि जो इनकी मदर थी महामाया, ये महाप्रजापति जो गौतमी थी, जो एक तरह से बुद्धा अपनाने वाली बोली जाती हैं, पहली महिला थी बुद्धिज़्म धर्म को, तो वो इनकी सिस्टर थी, ठीक है। महाप्रजा महाप्रजापति गौतमी और महामाया दोनों लोग सिस्टर्स थे, आप बोल सकते हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सिख गुरु अर्जन देव किसके शासनकाल में आए थे? Sikh Guru Arjan Dev was in whose, sorry आए नहीं थे, मतलब कि किसके कंटेम्प्रेरी थे ये आपसे पूछ रहा है। तो अकबर, शाहजहाँ, जहांगीर या फिर हुमायूं। तो जो गुरु अर्जन देव थे यानी जो सिख धर्म के पांचवें गुरु थे, ये जहांगीर के कंटेम्प्रेरी थे। और एक चीज़ आपको याद रखनी है कि जो आप गुरु ग्रंथ साहिब देखते हो, गुरु ग्रंथ साहिब जिसको आदि ग्रंथ भी बोलते हैं, इसका जो पहला वर्जन है इन्होंने ही कंपाइल किया था गुरु अर्जन देव ने। अगला क्वेश्चन हमारा fifth number, where did Gandhi ji first use satyagraha in India? Gandhi ji ने सर्वप्रथम भारत में सत्याग्रह का प्रयोग कहाँ किया? खेड़ा, अहमदाबाद, चंपारण या फिर नन ऑफ these. तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, चंपारण में 1917 यानी 1917 में सबसे पहले गांधी जी ने सत्याग्रह टूल का यूज़ किया था। वैसे अगर हम देखें सत्याग्रह इन इनके पूरे लाइफ करियर में सबसे पहले उन्होंने कहाँ पे यूज़ किया तो साउथ अफ्रीका में यूज़ किया, लेकिन इंडिया आते ही सबसे पहले इसको उन्होंने चंपारण जो सत्याग्रह था, जो कि तिनकठिया सिस्टम के रिगार्डिंग था, तिनकठिया सिस्टम के रिगार्डिंग, और या फिर इंडिगो कल्टीवेशन में जो ये तिनकठिया सिस्टम लगाया गया था नील की खेती में, उसके अगेंस्ट में था। और यहाँ से आपके कई क्वेश्चन और बन जाते हैं, जैसे कि आपसे ये क्वेश्चन पूछ लेता है कि गांधी जी को किसने इनवाइट किया था चंपारण में सत्याग्रह करने के लिए, तो राजकुमार शुक्ला जी ने किया था। बैक टू बैक इन्होंने इंडिया में आने, साउथ अफ्रीका से इंडिया में आने के बाद तीन मूवमेंट्स किए थे। एक तो चंपारण था, उसके बाद आपका अहमदाबाद मिल स्ट्राइक था, और उसके बाद खेड़ा सत्याग्रह था। अहमदाबाद 1918 और खेड़ा भी 1918। अहमदाबाद आपकी एक मिल स्ट्राइक थी और खेड़ा सत्याग्रह एक तरह से जो हाइक इन रेवेन्यू हुआ था उसके अगेंस्ट इस हुआ था मूवमेंट। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अगला है कलियट्टम यानी थेयम उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? In which state the festival Kaliyattam Theyyam is celebrated? Tripura, Mizoram, Tamil Nadu या फिर केरल। सही आंसर है कलियट्टम, केरल का ये एक फेस्टिवल है। तो ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा। अच्छा, इसको आपको कंफ्यूज नहीं करना है थाई पूसम के साथ, थेयम को थाई पूसम के साथ कंफ्यूज नहीं करना है। ये कहाँ पे मनाया जाता है? ये आपका तमिलनाडु मनाया जाता है थाई पूसम। अच्छा, केरल और तमिलनाडु के एक एक और हम फेस्टिवल्स देख लेते हैं। एक तो ओनम है, ठीक है, और एक है पोंगल। तो ओनम जो आपका मनाया जाता है that is in Kerala, and Pongal जो आपको मनाया जाता है that is in Tamil Nadu. आपको ये बताना है कि बोट रेस जो है फेस्टिवल वो किस में सेलिब्रेट किया जाता है, ओनम में कि पोंगल में। अगला है, हम लोगों ने जब GK booster dose 1.0 कर रहे थे तब उसमें हम लोगों ने ये सारे फैक्ट्स देखे थे। बीसीसीआई ने टाटा आईपीएल 2022 के लिए किस घरेलू कार्ड भुगतान नेटवर्क को ऑफिशियल पार्टनर बनाया है? Which domestic card payment network has been made official partner by BCCI for Tata IPL 2022? तो आईपीएल का अगर हम देखें तो ऑफिशियल स्पॉन्सर तो टाटा है, लेकिन कौन सा कार्ड डोमेस्टिक कार्ड पेमेंट आप देखते हुए ना कि जैसे कि हम बोलते हैं टाटा आईपीएल, वीवो आईपीएल, तो वो तो हो गया कि एक टाइटल स्पॉन्सर हो गया, बाकी भी तो स्पॉन्सर्स होते हैं कई सारे, तो उसमें से हमारा कौन सा डोमेस्टिक कार्ड पेमेंट जो है स्पॉन्सर बना, ये है रूपे कार्ड। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना द्वारा तीन दिवसीय शीतकालीन उत्सव का आयोजन कहाँ किया गया है? Where is a three day winter festival organised by the Indian Army? Gulmarg J and K, Lahaul Spiti Himachal Pradesh, Shillong Meghalaya, Jaisalmer Rajasthan. सही आंसर इस क्वेश्चन का होगा option number A, Gulmarg Jammu and Kashmir में इस थ्री डे विंटर फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज किया है इंडियन आर्मी ने। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला है, किस राज्य सरकार ने अम्मा और बाहिनी योजना को शुरू किया? In which state government has launched Amma and Bahini scheme? Kerala, Sikkim, Jharkhand या फिर महाराष्ट्र। तो सिक्किम के जो प्राइम सॉरी चीफ मिनिस्टर हैं प्रेम सिंह तमांग, उन्होंने इसको स्टार्ट किया स्कीम को। ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा, अम्मा एंड बाहिनी स्कीम। अगर हम बात करें अम्मा स्कीम, तो ये है scheme for helping non working mother, जो मदर्स वर्किंग नहीं है उनके लिए है। और बाहिनी स्कीम की अगर हम बात करें, ये जो गर्ल्स स्टूडेंट्स होती हैं उनको हेल्प करने के लिए, उनके लिए स्कीम है Bahini. Option number B Sikkim and Sikkim के चीफ मिनिस्टर हैं आपके प्रेम सिंह तमांग। सिक्किम की कैपिटल आपको बतानी कमेंट में, जिसका नाम जी से स्टार्ट होता है, ठीक है। और ये ध्यान रखना है, Sikkim is not one of the seven sisters of north east. हम सेवन सिस्टर्स की बात करते हैं, सात बहनें नॉर्थ ईस्ट की, जैसे मिजोरम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, असम, ये सब आते हैं, बट आपका सिक्किम नहीं आता, इस चीज़ को ध्यान रखना है। छः क्रिकेट विश्व कप खेलने वाली दुनिया की पहली महिला क्रिकेटर कौन बनी है? Who has become the first women cricketer in the world to play six cricket world cups? Shafali Verma, Jhulan Goswami, Mithali Raj या फिर Charlotte Edwards. Answer option number C होगा, Mithali Raj is the first women cricketer to play six cricket world cups and she is the third cricketer to play six cricket world cup. Third cricketer, एकमात्र महिला क्रिकेटर, लेकिन तीसरी आप बोल सकते हो क्रिकेटर है आफ्टर सचिन तेंदुलकर एंड महिला जयवर्धने ऑफ श्रीलंका, इनके बाद ये तीसरी बनी है, ठीक है। Option number C Mithali Raj. अब महिला जयवर्धने ये अपना समझिएगा महिला क्रिकेटर है, <laughs> अगर जिन लोगों को नहीं पता है, ठीक है, पुरुष ही हैं और मुंबई इंडियंस के भी कोच भी हैं शायद। भारतीय संविधान में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्रावधान है। What is the provision for appointment of ad hoc जजेस इन the Indian constitution? यानी कि एडहॉक जजेस होते हैं जो टेम्प्रेरी जजेस का एक दूसरा नाम आप बोल सकते हो। एडहॉक जजेस का मतलब है टेम्प्रेरी जजेस। तो कहाँ पे अपॉइंट किया जा सकते हैं? हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, डिस्ट्रिक्ट और सेशन कोर्ट में, फिर इन सभी में। आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा। एटलीस्ट इतना आपको पता होना चाहिए कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में तो होते हैं, तो फिर अपने आप आंसर डी हो गया। सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल नंबर 127 का यूज़ करके इनको अपॉइंट किया जाता है एंड हाई कोर्ट में इनको two two four A, article two twenty four A से अपॉइंट किया जाता है, ठीक है। अच्छा, जो मैंने पॉलिटी का लेक्चर डाला था जिसमें कि मैंने टॉप आपके प्रीवियस 300 क्वेश्चंस करवाए थे, बहुत सारे स्टूडेंट की डिमांड आई कि सर और भी करवाइए हिस्ट्री ज्योग्राफी, तो वो अभी जल्दी आने वाला है। ज्योग्राफी का जो अगला लेक्चर होगा उसमें 500 प्रीवियस ईयर ज्योग्राफी के क्वेश्चंस कराऊंगा। तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि आपको रेंज ज़रूर याद रखना है, जो मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराए थे पॉलिटी में, because आप हर आर्टिकल नहीं याद रख सकते बट आप रेंज याद रख सकते हो, उससे आपको हेल्प मिलती है ऑप्शन को एलिमिनेट करने में। जैसे कि हम सुप्रीम कोर्ट की अगर बात करें तो कौन से आर्टिकल से कौन से आर्टिकल में 124 से लेकर 147, तो मोस्टली अगर मोस्टली सुप्रीम कोर्ट से कोई भी प्रोविजन आता है, कोई भी क्वेश्चन आता है, वो इसी इन्हीं दो आर्टिकल के बीच में होगा। मोस्टली मैं बोल रहा हूँ हंड्रेड परसेंट केसेस में नहीं, बट मोस्टली केसेस में ये हम लोगों ने देखा। तो जो previous year paper solve question solve किए तो उसमें तो हमें कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं मिला था कि अगर आपको रेंज नहीं पता है तो आप उसको अटैम्प्ट नहीं कर पा रहे हैं, एटलीस्ट दो ऑप्शन तो एलिमिनेट हो ही जाएंगे। भारत में नई संसदीय समिति प्रणाली की शुरुआत कब हुई? When was the new parliamentary committee system. अच्छा, एक चीज़ यहाँ पे मैं ऐड करना चाहूँगा, पिछले वाले क्वेश्चन में उस चक्कर में भूल गया मैं बताने में। एडहॉक जजेस, उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे, टेम्प्रेरी जजेस। अब टेम्प्रेरी जजेस अपॉइंट क्यों किए जाते हैं? जब कोरम नहीं होता है। कोरम तो आपको पता होगा ना, कोरम क्या होता है कि minimum number of minimum members required to carry on the proceeding, जैसे कि हम पार्लियामेंट में सुनते हैं, ठीक है, कि लोकसभा और राज्यसभा में कितना कोरम होता है, वन टेंथ होता है। अगर वन टेंथ मेंबर नहीं है तो हाउस को एडजर्न कर देगा स्पीकर या फिर चेयरमैन। लेकिन उसी तरह ही कोरम होता है हमारे ज, जो कोर्ट्स होते हैं, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, अगर वहाँ पे भी कोरम नहीं है उस केस में, मान लो सुप्रीम कोर्ट में कोरम नहीं, तब तब chief justice of India president से एडवाइस लेके एडहॉक जजेस यानी टेम्प्रेरी जजेस बुला सकता है हाई कोर्ट से, ठीक है। और ऐसे ही हाई कोर्ट की अगर बात करें तो वहाँ का जो चीफ जस्टिस ऑफ वो हाई कोर्ट होगा वो गवर्नर से रिकमेंड करके टेम्प्रेरी जजेस को बुला सकता है। एडहॉक जजेस एक्टिंग जजेस से कंफ्यूज मत करिएगा, एडहॉक जजेस अलग होते हैं, एक्टिंग जजेस अलग होते हैं। एडहॉक का मतलब है कोरम नहीं है तो बुला लो, एक्टिंग का मतलब है कि वो किसी कारणवश वो जज आ नहीं पा रहा है, आ नहीं पा रहा है इन द सेंस कि वो अपनी ड्यूटी को फुलफिल नहीं कर सकता है। मान लो कि आ, कुछ हट गया, कुछ भी केस है वो वेकेंट हो गई प्लेस, तो उस केस में प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है, चीफ जस्टिस का रोल बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, ध्यान रखिएगा। एक्टिंग अगर जजेस अपॉइंट करने हैं वहाँ चीफ जस्टिस का कोई रोल नहीं होता है, ठीक। अगला है, भारत में ये हम लोगों ने क्वेश्चन देख लिया है कि when was the new parliamentary committee system started in India, तो ये 1984, 87, 1991 या फिर 1994 आपके ऑप्शंस हैं। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, 1991 में पार्लियामेंट्री कमेटी सिस्टम स्टार्ट हुआ था। पार्लियामेंट्री कमिटीज़ भी दो तरह की होती हैं, एक तो होती हैं एडहॉक कमिटीज़ यानी कि टेम्प्रेरी कमिटीज़, अभी एडहॉक का मतलब देखा, और दूसरी होती है परमानेंट, टेम्प्रेरी एंड परमानेंट। तो टेम्प्रेरी होती है, टेम्प्रेरी तौर पे जो इमीडिएट कोई नीड आई तो उसके लिए पार्लियामेंट्री कमेटी बना दी, ठीक है। लेकिन परमानेंट कमेटी जो परमानेंट रहती है, अब कोई जो ऐसे काम है कि वो हमेशा वो होंगे ही होंगे, तो उनके लिए परमानेंट कमिटीज़ बना बना दी गई, जैसे कि public account committee, estimates committee, committee on public undertakings, ये सब आपकी परमानेंट कमिटीज़ होती हैं। और इनके जो चेयरमैन होते हैं, ध्यान रखिएगा, उसको स्पीकर अपॉइंट करता है। अगर लोकसभा की कमेटी है, राज्यसभा की है तो उसको chairman of that Rajya Sabha appoint करेगा। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सर्वोच्च न्यायालय में। अच्छा, एक आप क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं कि कौन सी स्टैंड आपकी परमानेंट कमेटी है और देखो परमानेंट कमिटीज़ को हम स्टैंडिंग कमिटीज़ भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो कौन सी कमेटी जिसमें राज्यसभा से कोई मेंबर नहीं होता? मैं आपको ऑप्शन देता हूँ, public accounts committee, estimates committee और कमेटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग्स। इन तीन कमेटी में से कौन सी कमेटी है जिसमें कि राज्यसभा से मेंबर नहीं आते हैं? मैं आपको हिंट देता हूँ, इस कमेटी में सबसे ज़्यादा मेंबर्स होते हैं, सबसे ज़्यादा मेंबर्स होते हैं और वो होते हैं थर्टी वन। अब बताओ कौन सी कमेटी है। सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति किस देश का आ, की न्याय प्रणाली से प्रेरित है? यानी कि the appointment of ad hoc जजेस in the Supreme Court is inspired by the judicial system of which country. तो अभी हम लोगों ने देखा, क्या देखा, एडहॉक जजेस को अपॉइंट करने का क्राइटेरिया, तो वो कहाँ से लिया गया, ऑस्ट्रेलिया से या फिर आ, ये तो आपका अजीब सा ऑप्शन हो गया, कनाडा से या फिर फ्रांस से। तो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, फ्रांस से ही हमने प्रणाली को अडॉप्ट किया है। हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में काफ़ी सारी चीज़ें जो है दूसरे कॉन्स्टिट्यूशन से बोरो की हैं। जैसे अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया से तो हमने कॉन्करेंट लिस्ट यानी कि समवर्ती सूची ली है। कनाडा से हमने लिया है कि appointment of governor in states, यानी कि जो राज्यपालों की नियुक्ति की जाती है राज्य में, वो हमने कनाडा से लिया और ये ये चीज़ जो है हम लोगों ने फ्रांस से लिया है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन देखिए, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यालय कार्यकाल कितना है? What is the tenure of the comptroller and auditor general of India? Six years, up to thirty years, six years और up to sixty five years of age, whichever is earlier, फिर none of these. Answer C होगा, छः साल है फिर पैंसठ वर्ष की आयु जो भी पहले हो। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि मान लो कि दो हज़ार में, सन दो हज़ार में कैग अपॉइंट हुआ था, दो हज़ार छः तक ही ये रह सकता है, ठीक है, 2006 तक। लेकिन पता चला 2006 से पहले 2004 में इसकी पैंसठ साल की उम्र कंप्लीट हो गई, तो भी इसको पद छोड़ना होगा। ये होता है सिक्स ईयर्स और सिक्सटी फाइव ईयर्स का मतलब। कौन सा आर्टिकल होता है कैग का? 148 होता है। कैग का काम क्या होता है? To audit receipts and expenditure of all the union and each state. यानी कि जो एक्सपेंडिचर यानी कि खर्चा होता है, रिसीट मतलब कि जो इनकम होती है उसको ऑडिट करना कि कहाँ कहाँ से पैसा है, कहाँ कहाँ से पैसा गया, उसको ये ऑडिट करना, ये होता है कैग का काम, जो कि आर्टिकल नंबर 148 में दिया है। और बात अगर हम करें इसके रिमूवल की, तो इसको वैसे ही रिमूव किया जा सकता है जैसे कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजेस को किया जाता है। अगला है भारतीय, और ये चीज़ आपसे पूछ लेता है कि जैसे सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जजेस का रिमूवल होता है तो और किस किस का होता है, तो कैग का होता है, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया होता है वैसा होता है, उसका भी वैसा ही होता है, ठीक है। अगला है हमारा भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख है? In which part of the Indian constitution is the federal judiciary mention? Part two, part five, part four, part three. बहुत ईजी है। क्यों ईजी है? ये तो आपको पता होगा, पार्ट टू में हमारा सिटीजनशिप है। क्या है? सिटीजनशिप यानी कि नागरिकता के बारे में दिया। पार्ट थ्री में हमारे फंडामेंटल राइट यानी मौलिक अधिकार आ जाते हैं। पार्ट फोर में हमारे डीपीएसपी यानी कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत आ जाते हैं। आंसर हो जाएगा option number B, part five में हमारी फेडरल जुडिशरी या फिर सुप्रीम कोर्ट के बारे में दिया है। अगला क्वेश्चन है सिक्सटीन्थ नंबर कि मानव रेटिना पर बना प्रतिबिंब होता है। What is the image formed formed in the human retina?
यानी कि ह्यूमन रेटिना में कैसी इमेज बनती है। सबसे पहली बात तो ये तो आप समझिए ना इस क्वेश्चन से कि जो इमेज बनती है हमारी ह्यूमन आई में वो रेटिना में बनती है, ठीक है। तो अब कैसी बनती है वो? वो इमेजिनरी और इन्वर्टेड बनती है, रियल और स्ट्रेट बनती है, इमेजिनरी एंड स्ट्रेट है, फिर real and inverted. Answer option number D होगा, वास्तविक एवं उल्टा यानी रियल एंड इन्वर्टेड बनती है, ठीक है। अच्छा, अब रेटिना में इमेज बनती है और जो लाइट रे एंटर करती है वो कहाँ से एंटर करती है वो आपसे पूछ लेता है, तो वो एंटर कहाँ से करती है? कॉर्निया से एंटर करती है। Amount of light entering into the eye वो कौन कंट्रोल करता है? तो वो हमारा पीपल यानी कि पुतली कंट्रोल करता है। अब से फिर यहाँ पे से कई सारी डिजीज़ेस का उद्गम होता है, एक तरह से उत्पन्न होती है। जैसे कि अगर रेटिना के पहले इमेज बन जाती है तो उसको हम बोलते हैं मायोपिया, जिसको कि हम कॉनकेव यानी अवतल लेंस से सही करते हैं। अगर बाद में बनती है रेटिना के तो उसको हम बोलते हैं हाइपरमेट्रोपिया और उसको हम कॉन्वेक्स लेंस यानी उत्तल लेंस से सही करते हैं। अच्छा, आप ये बताइए कि जो हमारा प्लेन मिरर होता है, प्लेन मिरर होता है उसमें कैसी इमेज बनती है, उसमें कैसी इमेज बनती है ये आपको बताना है, ठीक है। जैसे कि ये हम लोग हैं और यहाँ पे इमेज बन रही है, तब ये कैसी इमेज है? ऑप्शंस क्या यही हो जाएंगे? ऑप्शंस आपके यही हैं जो आप देख पा रहे हो ना, इन्हीं में से ही आपका एक आंसर है जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा कि एक जो हमारा प्लेन मिरर है, समतल दर्पण, वो कैसी इमेज बनाएगा। अगला, हाइड्रोजन बम किसने विकसित किया? Who developed the hydrogen bomb? Edward Teller, J Robert Oppenheimer, Samuel Cohen या फिर अल्फ्रेड नोबेल। तो जो हाइड्रोजन बॉम्ब है ये आपका किया था डेवलप एडवर्ड टेलर ने। एक और इंसान थे स्टैनली सॉ उलान, ठीक है, बट अगर आप बस आप नाम सुन लो वहाँ पे आ जाएगा तो आप कर दोगे, बट एडवर्ड टेलर ही आपके ऑप्शन में आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। ये कब किया था? 1952 में किया था। हाइड्रोजन बॉम्ब की बात करें तो आपको पता होगा कि जो बाकी जो बॉम्ब्स होते हैं एटॉमिक बॉम्ब्स, उनके कंपैरिजन में बहुत इसमें हाई एनर्जी होती है। और क्यों होती है हाई एनर्जी, क्यों इतना डिस्ट्रक्टिव होता है? Because ये अपनी जो एनर्जी जनरेट करता है that is through nuclear fusion, यानी कि परमाणु संलयन से अपनी एनर्जी को ये बनाता है। जिस तरह की हमारा जो सन होता है, सूर्य होता है, वो भी अपना जो एनर्जी होता है वो न्यूक्लियर फ्यूजन से बनाता है। उसी प्रकार हाइड्रोजन बॉम्ब में भी जो एनर्जी बनती है वो न्यूक्लियर फ्यूजन से बनती है। बात अगर हम करें अल्फ्रेड नोबेल ने, तो इन्होंने किसकी खोज की थी? डायनामाइट की, ठीक है, डायनामाइट की खोज की थी। और आपको पता होगा कि नोबेल प्राइज़ भी देता है कौन? स्वीडन देता है। और इन्होंने जो डिस्कवर, जो फाउंड किया था डायनामाइट, इन्होंने पीसफुल पर्पज़ के लिए किया था, बट हमारे ह्यूमन सिविलाइजेशन इसको आपको पता है किस किस तरीके से यूज़ किया जा रहा है इसका। खैर, अगला क्वेश्चन है, कटे हुए सेब का रंग कुछ देर बाद भूरा हो जाता है क्योंकि वह वायु से क्रिया करके क्या बना लेता है? The colour of a cut apple turns brown after some time because it reacts with air to make what? Iron oxide, potassium oxide, sodium oxide या फिर एल्यूमिनियम ऑक्साइड।
तो अगर हम बात करें, ये अगर आपने भी ऑब्जर्व किया होगा कि अगर हम एप्पल को कट कर देते हैं थोड़ी देर रखने के बाद वो रेडिश अपीयर होना पड़, होने लगता है। तो हम हर चीज़ में देखते हैं, हर चीज़ में तो नहीं बट ऑलमोस्ट ज़्यादातर ज़्यादातर चीज़ों में देखते हैं कि कोई भी जो रेड कलर होता है that is due to presence of iron. हम रेड सॉइल की बात करते हैं, क्यों रेड है वो? Due to presence of iron oxide. हमारा ब्लड रेड क्यों है? Due to presence of iron. तो हम ज़्यादातर जो चीज़ें देखते हैं वो रेड इस वजह से होते हैं because due to presence of iron in it. और यहाँ पे भी आंसर वही है, जो जंग लगती है, ठीक है, जंग लगती है लोहे में तो वो कैसे रेडिश ब्राउन लगती है ना, तो वो भी आयरन ऑक्साइड की प्रेजेंस के बनने की वजह से ही लगती है। F E two O three वहाँ पे बन जाता है जंग लगने के केस में, और इस वजह से वो रेडिश ब्राउन कलर की एक लेयर डेवलप हो जाती है। और ये मैंने आपको बता रखा है कि ये जो कोरोजन है, जो जंग लगने का प्रोसेस है, ये आपकी एक रेडॉक्स रिएक्शन होती है। रेडॉक्स रिएक्शन आप समझते हो ना, जिसमें कि रिडक्शन भी हो रहा होता है और ऑक्सीडेशन भी हो रहा होता है, ठीक है। क्या आप एक मुझे एक और एग्जांपल बता सकते हैं? मैंने आपको दो एग्जांपल बताए थे रेडॉक्स रिएक्शन के, एक तो हो गया आपका कोरोजन और दूसरा क्या होता है। चलो मैं आपको बताता हूँ। खाना का बासापन, उसको क्या बोलते हैं? बासेपन को क्या बोलते हैं? क्या मैंने आपको बताया था। अगला है, रक्त का दाब किस यंत्र से मापा जाता है? Which instrument is used to measure the blood pressure? Anemometer, sphygmomanometer, pyrometer, फिर गैल्वेनोमीटर। सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, ए नहीं होगा। एनिमोमीटर से तो हम विंड की स्पीड को मापते हैं। स्फिग्मोमैनोमीटर होगा ऑप्शन नंबर बी, जिससे कि हम बीपी को मापते हैं। पायरोमीटर से हम किसको मापते हैं? तो हम टेम्परेचर को मापते हैं। गैल्वेनोमीटर से हम करंट को मापते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। ध्यान रखिएगा, एनिमोमीटर से आप विंड स्पीड को मापते हो, बट विंड डायरेक्शन को मापने के लिए एक अलग इंस्ट्रूमेंट का यूज़ होता है, and that is wind vane. अच्छा, आप ये बताओ कि लैक्टोमीटर से क्या मापेंगे? लैक्टोमीटर ये हम लोग कर चुके हैं पिछले सेशंस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर, पानी में हवा का बुलबुला किस तरह से कार्य करता है? How does an air bubble work in water? As an convex mirror, concave mirror, concave lens या फिर कॉन्वेक्स लेंस। आंसर कॉन्केव लेंस होगा, यानी कि ये कैसा करता होगा, जो लाइट रे आती होगी एयर बबल में उसको वो डाइवर्ज करता होगा, तभी तो कॉन्केव लेंस कैसा होता है हमारा, डाइवर्जिंग लेंस होता है। और इसी वजह से जो एयर बबल होता है वाटर में, that behaves as an diverging lens और कॉन्केव लेंस यानी अवतल लेंस। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? Which of the following rivers drain into the Arabian Sea. अब ये है हमारा इंडिया, ये है हमारा बे ऑफ बंगाल, ये है हमारा अरेबियन सी। जो मोस्ट ऑफ द रिवर्स है हमारी वो बे ऑफ बंगाल में गिरती हैं, जैसे कि आपकी गोदावरी हो गई, कृष्णा हो गई, कावेरी हो गई, महानदी, ये सब किस में गिरती हैं? आपकी बे ऑफ बंगाल में। लेकिन कुछ ही सिलेक्टेड रिवर्स हैं जो आपकी अरेबियन सी, अरब सागर में गिरती हैं। तो दो नाम आपको तो पता होंगे, रट गए होंगे, नर्मदा और तापी, नर्मदा और तापी। लेकिन इनमें से अब कौन सा फ्लो होता है वेस्ट की तरफ? आपसे वेस्ट फ्लोइंग पूछ लिया फिर अरेबियन सी, ऑलमोस्ट बात एक ही है, क्योंकि ऑलमोस्ट जितने भी आपकी वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं वो जाके अरेबियन सी में गिरती हैं। मोस्टली जो हमारी रिवर्स हैं, जैसे जैसे मैंने अभी बताया, गंगा, ब्रह्मपुत्र, आपकी महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, सब बे ऑफ बंगाल में गिरती हैं, बट कुछ ही आपके अरेबियन सी सागर में गिरती हैं। नर्मदा तापी आपको पता है, आंसर आपका इसका माही होगा, because Narmada Tapi में से यहाँ पे कोई ऑप्शन में है नहीं। अच्छा, और ये आपको पता होना चाहिए जो सिंधु नदी है ना, इंडस, वो भी आपकी अरब सागर में गिरती है। पाकि पहले ओरिजिनेट होती है कैलाश मानसरोवर रेंज में, फिर उसके बाद जम्मू कश्मीर में, फिर आपका वो जाती है पाकिस्तान में और पाकिस्तान से जो है अरेबियन सी में गिरती है। अब बात कर लेते हैं गोदावरी की। तो गोदावरी हमारी इंडिया की one of the largest river है। अगर हम बात कर लें कि जो कम्प्लीटली इंडिया में फ्लो होती है तो वो आंसर गोदावरी होगा, जो सबसे बड़ी नदी है। वैसे तो सबसे बड़ी नदी गंगा है, लेकिन वो बांग्लादेश में भी जाती है ना, गोदावरी पूरी तरह से भारत में है, ठीक है। और उस केस, उस टर्म्स में वो सबसे लार्जेस्ट रिवर है इंडिया की। तो अगर हम बात करें इसको किस और नाम से जानते हैं तो दक्षिण गंगा के नाम से जानते हैं, ये आपको पता होगा, है ना, दक्षिण गंगा के नाम से। और इसका ओरिजिन कहाँ से होता है तो त्र्यंबकेश्वर प्लेट्यू से इसका ओरिजिन होता है, ये चीज़ ध्यान रखनी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखें, चलिए अगला क्वेश्चन है, किस मिट्टी में लोहे और एल्यूमिनियम की ग्रंथियाँ पाई जाती हैं? Which soil contains aluminium, iron and aluminium compound से ग्लैंड्स नहीं होगा, ठीक है, यहाँ पे बायोलॉजी की बात नहीं हो रही, कंपाउंड्स होगा। ब्लैक, लैटराइट, रेड या फिर एलुवियल सॉइल। तो सही आंसर लैटराइट सॉइल होगा, ठीक है। लैटराइट सॉइल मोस्टली आपको कहाँ पे देखने को मिलती है? सदर्न इंडिया में, जैसे कि आंध्र प्रदेश वाला, तमिलनाडु वाला जो रीजन हो गया, वहाँ पे आपको लैटराइट सॉइल देखने को मिलती है। और ये किस क्रॉप के लिए बेस्ट सूटेबल है ये सॉइल? कैश्यू नट की खेती के लिए, यानी कि काजू की खेती के लिए। बात करें ब्लैक सॉइल की, तो ब्लैक सॉइल को हम रेगुर के नाम से जानते हैं। ये आपकी एक इम्परमेबल यानी चिपचिपी सॉइल होती है और ये कॉटन के लिए सबसे बेस्ट सूटेबल सॉइल मानी जाती है। रेड अभी हमने देख के आए कि रेड कलर क्यों होता है इसका, because due to presence of iron. Alluvial soil जो है हमारे इंडिया का सबसे लार्जेस्ट पार्ट कवर करती है, अराउंड फोर्टी परसेंट। और जलोढ़ मिट्टी इसको हिंदी में बोलते हैं। और ये दो तरह की होती है, खादर और भंगर, जो कि हम लोग देख चुके हैं प्रीवियस सेशंस में। खादर हमारी नई एलुवियम होती है और भंगर जो हमारी ओल्ड एलुवियम होती है, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य का चक्कर सबसे कम समय में लगाता है? Which of the following planets revolves around the sun in the shortest time? Mercury, Venus, Earth और मार्स। तो अगर हम बात करें सही आंसर यानी कि रेवोल्यूशन पीरियड, जैसे कि हमारा अर्थ का रेवोल्यूशन पीरियड कितना होता है, एक साल हम मानते हैं, यानी जब एक रेवोल्यूशन हमारी अर्थ कंप्लीट करती है that is called one day. जब एक रोटेशन कंप्लीट करता है, घूर्णन एक पूरा करता है हमारा अर्थ, तो उसको हम एक दिन बोलते हैं, ठीक है। उसी प्रकार सबसे कम एक तरह से रेवोल्यूशन पीरियड किसका है, सबसे जल्दी कौन चक्कर लगा लेता है, तो आंसर मरकरी होगा, ऑप्शन नंबर ए बुध। कितना होता है इसका, तो अर्थ से अगर कंपेयर करें तो छप्पन दिन में ही, जैसे हमारा तीन सौ पैंसठ दिन में एक साल होता है, इनका छप्पन दिन में आप बोल सकते हो एक साल हो जाता है। इसके बाद आता है वीनस, जिसका दो सौ तैंतालीस दिन में ही एक साल हो जाता है, ठीक है। सबसे लंबा एक तरह से बोल सकते हैं किसका रेवोल्यूशन पीरियड होता है, तो ये होता है सबसे जो दूर प्लानट है हमारा कौन सा, नेपच्यून है। और इसकी अगर हम बात करें तो एक सौ चौंसठ, जब हमारे एक सौ चौंसठ साल होते हैं ना, फिर एक सौ पैंसठ रफली मान लो, एक सौ पैंसठ साल जब हमारे होते हैं तब इसका नेपच्यून का एक साल होता है, नहीं एक रेवोल्यूशन ये एक सौ पैंसठ अर्थ डेज में कंप्लीट करता है, सॉरी one sixty five earth years में कंप्लीट करता है, ठीक है। अगला है, किस फसल की बुवाई तथा कटाई के बीच सर्वाधिक अंतराल पाया जाता है? The gap between the sowing and harvesting of which crop is maximum? Wheat, maize, sugarcane या फिर बार्ले।
बाकी ऑप्शंस की अगर हम बात करें, सभी रबी क्रॉप है। अब रबी खरीफ के यहाँ पे बात नहीं हो रही है, बट फिर भी वही लॉजिक यहाँ पे हम लगाएंगे कि रबी क्रॉप है ये। अब रबी को हम कब शो करते हैं? सर्दियों के टाइम पे, जब सर्दियाँ स्टार्ट होती हैं अक्टूबर के टाइम पे तब शो करते हैं, और सर्दियाँ जब जाती हैं मार्च अप्रैल के टाइम पे इनको हम हार्वेस्टिंग कर लेते हैं। लेकिन जो हमारी शुगर केन होती है, गन्ना, ये एक ईयर लॉन्ग क्रॉप है, यानी कि एक साल ये पूरा जो है खेतों में आपने देखा होगा लगा रहता है। तो आंसर सी होगा। इसी के सोइंग और हार्वेस्टिंग पीरियड में सबसे बड़ा गैप है, एक साल का गैप है इसमें, तो ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा sugar cane. Next question twenty fifth number, Jagbari परियोजना किस नदी पर स्थित है? On which river is the Jagbari project situated? Krishna, Godavari, Mahanadi या फिर कावेरी? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, गोदावरी नदी पे आपका स्थित है जैगबाड़ी प्रोजेक्ट। ठीक है, अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी सिक्स नंबर, भारत में योजना के आरंभ से किसी भी पंचवर्षीय योजना में अनाच्छादित कुल वर्षों की संख्या है। What is the total number of years uncovered in any five year plan since the incorporation of five of the inception of the plan in India, five year plan in India, three, five, six या फिर सेवन। सही आंसर होगा, यानी कि आपसे पूछ रहा है कि जो फाइव ईयर प्लान रन कर रहे हैं नाइनटीन फिफ्टी वन से तो अभी तक जितने भी फाइव ईयर प्लान हुए, आपको पता है टोटल कितने फाइव ईयर प्लान हुए? बारह। बारह भी कंप्लीट नहीं हो पाए क्योंकि एनडीए गवर्नमेंट आई और उसने प्लानिंग कमीशन है और फाइव ईयर प्लान ये सब हटा दिया। ठीक है, तो कितना गैप रहा इनके बीच में कभी, तो ये टोटल रहा आपका अराउंड आप सेवन ईयर्स का मान सकते हो। जैसे कि आपका जब थर्ड फाइव ईयर प्लान ख़त्म हुआ नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में, तो तीन साल के लिए गैप दिया गया नाइनटीन सिक्सटी सिक्स से लेकर सिक्सटी नाइन तक, और उसको बोला गया टर्म हॉलीडेज़। क्या बोला गया? Term holidays. फिर again five fifth five year plan जब नाइनटीन सेवेंटी एट में ख़त्म हुआ, उसके दो साल के लिए गैप दे दिया गया नाइनटीन सेवेंटी एट से लेकर नाइनटीन एट्टी तक, और उसको बोला गया रोलिंग प्लान। और फिर दो नाइनटीन नाइन्टी, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, नाइनटीन नाइन्टी के बाद जो है एनुअल प्लान स्टार्ट किया गया नाइनटीन नाइन्टी से लेकर नाइन्टी वन और नाइन्टी वन से लेकर नाइन्टी टू, यहाँ पे दो साल में एनुअल प्लान को इंट्रोड्यूस किया गया। तो एक तरह से अगर हम देखें तो सेवन ईयर्स का यहाँ पे गैप देखने को मिलता है, तो ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, कृषि उपज के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की जाती है। When is the minimum support price for agriculture produce announced? When नहीं पूछ रहा है यहाँ पे, एक तरह से who announces the M S P for agricultural produce and कौन करता है, ठीक है, कब नहीं। National Farmers Commission, Planning Commission, Food Corporation of India F C I या फिर Agricultural Cost and Prices Commission. Answer D होगा, सी ए सी पी। ठीक है, Commission for Agricultural Cost and Prices या फिर Agricultural Cost and Prices Commission, बात एक ही है। ये आपका अनाउंस करता है M S P, minimum support price. और मोस्टली आपको पता है किस किन दो क्रॉप के लिए किया जाता है, वीट एंड राइस के लिए किया जाता है। ठीक है, और शुगर केन के लिए ध्यान रखना, गन्ने के लिए एमएसपी नहीं बल्कि एफआरपी। मैंने आपको काफ़ी बार बताया एफआरपी यानी कि fair and remunerative price announce किया जाता है, एमएसपी नहीं किया जाता, ध्यान रखना। और इसको भी आपका सीएसीपी नहीं करता है, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। ठीक है कि जो हमारा सी ए सी पी है वो सिर्फ एम एस पी को अनाउंस करता है, एफ आर पी को नहीं, ठीक। अगला है हमारा यहाँ पे राजकोषीय घाटे और बजटीय घाटे का अंतर किसके बराबर होता है? What is the difference between fiscal deficit and budgetary deficit? Public debt, revenue loss, depreciation या फिर प्राइमरी डेफिसिट। एटलीस्ट आपको डिप्रिसिएशन तो हटा देना है। डिप्रिसिएशन क्या है? एक तरह से डाउनफॉल इन द इकोनॉमी बोल सकते हैं थोड़ा सा, कि जैसे कि हमारा मॉनेटरी जो वैल्यू है उसकी, उसमें कमी आ जाना, that is called depreciation, ठीक है। ये तो होगा नहीं। रेवेन्यू लॉस भी नहीं होगा, आंसर पब्लिक डेट होगा, ठीक है। डेट मतलब घाटा एक तरह से बोल सकते हैं, डेफिसिट और ये का मतलब क्या होता है, ये एक तरह से घाटे होते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। प्राइमरी डेफिसिट क्या होता है? Primary deficit is equals to fiscal deficit minus interest payment, यानी जो इंटरेस्ट पेमेंट, जैसे कि जो लोन लेता है इंडिया किसी दूसरे देश से या फिर इंडिया किसी दूसरे देश को देता है लोन, तो उसमें जो नेट आपका इंटरेस्ट पेमेंट होता है उसको अगर हम घटा दें फिस्कल डेफिसिट में से तो हमें प्राइमरी डेफिसिट मिल जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का आंसर होगा पब्लिक डेट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 29 आज का हमारा सेकंड लास्ट क्वेश्चन है। राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना कब हुई? When was the National Planning Committee established? 1938, 1842, 1947 या फिर 1951? सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा, 1938 में जो है आपका प्लानिंग कमेटी जो है स्टैब्लिश किया गया। किसके द्वारा स्टैब्लिश किया गया? नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा किया गया, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, जब वो कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे। और इसके चेयरमैन कौन थे? नेशनल प्लानिंग कमेटी के बनाया तो सुभाष चंद्र बोस जी ने था, बट इसके चेयरमैन जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आज का हमारा आखिरी क्वेश्चन, भारत में सोयाबीन का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? Which state is the largest producer of soybean in India? UP, Rajasthan, MP या फिर बिहार। तो आखिरी क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए छोड़ता हूँ, ठीक है। ये आप लोगों के लिए क्वेश्चन है आखिरी, आपको बताना है। थोड़ा सा यहाँ पे लॉजिक ये लगाना कि सोयाबीन कहाँ पे प्रोड्यूस किया जाएगा। सोयाबीन जो आपके ड्राई एरियाज़ हैं, थोड़े से सूखे एरियाज जहाँ पे बारिश उतनी नहीं होती है, ठीक है। अब ये जो मैंने बोला इससे आप एटलीस्ट दो ऑप्शन तो हटा सकते हो ना, और अब दो ऑप्शन में देखो कि सोयाबीन में क्या क्या और फैक्टर्स काम करते हैं और कौन सा जो है टॉप मोस्ट प्रोड्यूसर हो सकता है। ड्राई कंडीशन चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा ड्राई कंडीशन भी नहीं चाहिए, ये चीज़ का ध्यान रख के आप आंसर देना। बाकी आपके ट्वेंटी नाइन में से कितना आपने स्कोर किया ये आपको कमेंट बताना है। चलो मैं इसका आंसर बता ही देता हूँ, फिर तुम बताओ कि आपका थर्टी में, क्योंकि ट्वेंटी नाइन में पूछ रहा हूँ, थर्टी में सीधे बताना, ठीक है। उम्मीद तो मैं ये कर रहा हूँ कि आपने इसका आंसर कमेंट में लिख दिया होगा। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मध्य प्रदेश, ठीक है। तो आप बताओ तीस में से आपका कितना स्कोर आया, और वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक करके इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना, ठीक है, शेयर ज़रूर करना। और इसका पीडीएफ आपको परमार अकेडमी एप्लीकेशन पे मिल जाएगा, और परमार अकेडमी एप्लीकेशन में ना सिर्फ पीडीएफ मिल जाएगा बल्कि टेस्ट सीरीज़ भी आ चुकी है सीएचएसएल और एमटीएस की। टेस्ट को अटैम्प्ट करना स्टार्ट कीजिए, else it will be too late, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं कल के पार्ट फोर में। धन्यवाद।